नमस्कार दोस्तों, पीएस टेक चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग TGT BHUGOL का प्रीवियस ईयर्स पेपर जो कि 2001 में आया था उन सभी प्रश्नों को हम लोग हल करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो काफ़ी अच्छी होने वाली है। फ्रेंड्स, यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, यदि जो लोग अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं, पहली बार वीडियो पे हैं, तो वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। फ्रेंड्स, मैं लास्ट में आप लोगों से एक प्रश्न पूछूंगा भूगोल से ही संबंधित, तो जिसका आंसर आप लोग कमेंट में आप लोग जरूर उसका आंसर आप लोग लिखिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं प्रीवियस ईयर्स पेपर का भूगोल का जो कि 2001 में आया हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, पहला प्रश्न हमारा आया हुआ था 2001 में, भारत का कौन सा राज्य रबर का सर्वाधिक उत्पादन उत्पादन करता है? ठीक है, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक रबर के उत्पादन में है? कर्नाटक है, केरल है या तमिलनाडु या महाराष्ट्र? तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा ऑप्शन टू जो है केरल हो जाएगा। ठीक है, केरल जो है भारत का सबसे अधिक रबर उत्पादन करता है, यानी टू ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरे नंबर पे आता है फ्रेंड्स हमारा तमिलनाडु, पहले नंबर पे आता है हमारा केरल। ठीक है, यानी टू ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा प्रश्न नंबर एक का। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है, किस तिथि को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न, बहुत इजी प्रश्न था फ्रेंड्स, ये 2001 में ये प्रश्न आया हुआ था। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पाँच जून को हो जाएगा। ठीक है, कौन सा? पाँच जून को हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जो ये पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, ये पर्यावरण संरक्षण के लिए स्टॉकहोम में फ्रेंड्स एक शिखर सम्मेलन, विश्व शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ था पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को। तब से क्या किया जाता है, पाँच जून को ही हमारा पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ठीक है, पर्या विश्व पर्यावरण दिवस कब? पाँच जून को, यानी फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर तीन देखिए कह रहा है, बहुत अच्छा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जल डमरू मध्य काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ता है? कौन सा जल डमरू मध्य काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ता है? बैरिंग जल डमरू मध्य या बोस्फोरस जब जल डमरू मध्य या मलक्का जल डमरू मध्य या पाक जल डमरू मध्य? तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जल आ, ये काला सागर और मरमरा सागर को हमारा बोस्फोरस जल डमरू मध्य जोड़ता है, यानी टू ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर तीस का। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चार कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा नकदी फसल है? नकदी फसल का मतलब होता है फ्रेंड्स, जिस फसल को हमने बोया उससे काटने के बाद तुरंत मार्केट में उसे बेच दे, तो वे हमारी यानी कि नकदी फसल कहलाती हैं। तो देखते हैं क्या क्या ऑप्शन है, कपास, जूट, चाय, आलू। तो फ्रेंड्स क्या पूछा है प्रश्न, कौन सा नकदी फसल नहीं है? तो फ्रेंड्स देखिए, जो हमारा आ, ये चाय होता है यह नकदी फसल नहीं होता है फ्रेंड्स। क्यों? क्योंकि चाय जब बोया जाता है फिर उसे तो उसकी पत्तियों को तोड़ा जाता है, फिर उसे परिमार्जित करके तब मार्केट में बेचा जाता है। ठीक है, तो यानी हमारा जो थर्ड ऑप्शन चाय है यह इसका राइट आंसर हो जाएगा, यह नकदी फसल नहीं है, ऑप्शन थर्ड चाय। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, अगला प्रश्न देखिए कह रहा है प्रश्न नंबर पाँच, नर्मदा परियोजना विवाद से कौन सा राज्य संबंधित नहीं है? नर्मदा परियोजना विवाद है वह कौन सा किस किस राज्य के बीच में है? तो देखते हैं कि इसमें कौन कौन सा ऑप्शन दिया है। मध्य प्रदेश दिया है, गुजरात दिया है, महाराष्ट्र और राजस्थान दिया है। तो फ्रेंड जो नर्मदा पर, परियोजना था यह विवाद हमारा मध्य प्रदेश में भी है, गुजरात के लिए भी है और महाराष्ट्र तथा राजस्थान के लिए है। तो फ्रेंड्स ये हमारा राइट जो आंसर हो जाएगा सभी संबंधित हैं, यानी कि फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर का आंसर हो जाएगा सभी संबंधित हैं प्रश्न नंबर पाँच का। ठीक है फ्रेंड, देखिए नर्मदा नदी का जो पानी है सत्तासी प्रतिशत जो है ये आपका मध्य प्रदेश में, ग्यारह परसेंट जो है गुजरात में तथा दो परसेंट महाराष्ट्र में प्रभावित होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जो ये गुजरात में नर्मदा है वहीं पे क्या है नर्मदा सागर बांध भी है। ठीक है, क्या कौन सा नर्मदा सागर बांध किस पे? गुजरात में, इस नदी पे। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है नियाग्रा जलप्रपात किस देश में है? नियाग्रा जलप्रपात किस देश में है? जापान में, ब्रिटेन में, दक्षिण अफ्रीका में या उपरोक्त में से किसी में भी नहीं। तो प्रश्न नंबर छः, तो प्रश्न नंबर जो छः है इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन फोर। ठीक है, उपरोक्त में से किसी में भी नहीं। तो फ्रेंड जो नियाग्रा जलप्रपात है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है। ठीक है, कहाँ? संयुक्त राज्य अमेरिका में। ठीक है, ओंटारियो झील के मध्य वेलेंड नहर पर स्थित है। कौन सा? नियाग्रा जलप्रपात कहाँ पे? ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है, यानी कि ऑप्शन जो हमारा फोर्थ है वो राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त में से किसी में भी नहीं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर सात कह रहा है, बहुत अच्छा प्रश्न है, वायुमंडल में पाए जाने वाला धूल कणों को आर्द्रताग्राही कण कहते हैं क्योंकि जो वायुमंडल में धूल कण होते हैं उन्हें आर्द्रताग्राही कहते हैं। किस लिए कहते हैं? ये अच्छे संघनन केंद्र होते हैं या ये जल का अवशोषण करते हैं या इनके इर्द गिर्द हवा के ठंडी होने से संघनन प्रक्रिया होती है। तो फ्रेंड्स जो वायुमंडल में जो पाए जाने धूल कण को आर्द्रताग्राही कहते हैं तो वो कारण होता है ये हमारे तीनों। ठीक है, उसमें क्या होता है अच्छे संघनन भी होता है, ये जल का अवशोषण भी करते हैं, इनके इर्द गिर्द क्या होती है हवा ठंडी होने से क्या होता है संघनन की प्रक्रिया होती है। यानी फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा, उपरोक्त सभी सही है, यानी फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है मार्को पोलो की यात्रा का मार्ग था। मार्को पोलो का जो यात्रा मार्ग था वह कौन सा था? वेनिस, रूस, मध्य एशिया, मंगोलिया, मलाया। फिर दूसरा ऑप्शन दिया है वेनिस, रूस, भारत, मलाया, चीन, मंगोलिया, मध्य एशिया। थर्ड ऑप्शन है वेनिस, मध्य एशिया, पाकिस्तान, भारत, श्रीलंका, मलाया, चीन, मंगोलिया, मध्य एशिया। चौथा दिया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड जो हमारा मार्को पोलो आया था तो सबसे पहले वह वेनिस, फिर रूस, मध्य एशिया, मंगोलिया, फिर मलाया। ठीक है, ये उसके यात्रा का मार्ग था, यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर आठ का। अगला प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स।
देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह के प्रश्न आते हैं तो प्रश्न इस बार थोड़े से और कठिन भी हो सकते हैं, तो ऐसे ऐसे प्रश्नों को आपको एकदम आने चाहिए। इस बार ऐसे प्रश्न आपसे अगर आ जाए तो नहीं, एक भी नहीं छूटना चाहिए, आप इतना अपने अंदर एबिलिटी रख लीजिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं फ्रेंड्स, नया संसार, नया संसार नामक पुस्तक किस भूगोलवेत्ता द्वारा लिखी गई थी? ठीक है, नया संसार नामक कौन से भूगोलवेत्ता ने लिखा? ईशा बोमेन, मार्टोनी डी टेलर या हंटिंगटन। तो फ्रेंड्स, जो नया संसार नामक भूगोल या विश्व विश्व जो नया विश्व नया संसार को नया विश्व के नामक से पुस्तक का नाम भी दिया गया है, तो इसका जो लेखक हैं वे हमारे थे ईसा बोमेन। ठीक है, ईसा बोमेन, कौन? ईसा बोमेन। देखिए फ्रेंड्स, जो टेलर थे इन्होंने लिखा था प्रजातीय भूगोल। कौन सा प्रजातीय भूगोल लिखा था? टेलर ने। ठीक है, और हंटिंगटन ने लिखा था दी पल्स ऑफ एशिया। ठीक है, क्या लिखा था? दी पल्स ऑफ एशिया। और डी मार्टोनी ने लिखा था मध्य यूरोप। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रश्न के हिसाब से हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ईसा बोमेन। ठीक है, यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है, पश्चिमी यूरोपीय प्रदेश में मुख्यतः चलती है। पश्चिमी यूरोपीय प्रदेश में कौन सी हवा चलती है? पछुआ, व्यापारिक हवा, मानसून हवा या जल और स्थल समेत। तो प्रश्न नंबर दस, तो प्रश्न नंबर दस का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा पछुआ हवा हो जाएगा। ठीक है, पश्चिमी यूरोप में कौन सी हवा चलती है? पछुआ हवा चलती है, इसलिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर दस का। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है प्रश्न नंबर ग्यारह, बहुत अच्छा प्रश्न है, दिल्ली के लाल किले में किस चट्टान का प्रयोग किया गया है? ठीक है, दिल्ली का जो लाल किला है उसमें कौन किस चट्टान के पत्थरों का प्रयोग किया गया है? संगमरमर, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर या ग्रीट। तो प्रश्न नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, तो दिल्ली का जो लाल किला है उसमें संगमरमर का पत्थर जो होता है उसका प्रयोग किया गया है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो दिल्ली का लाल किला है सभी लोगों को पता है किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनवाया था। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या है, सिंधु नदी अरब सागर में गिरती है, इसका उद्गम स्थल कहाँ पर है? ठीक है, सिंधु नदी कहाँ पे गिरती है? उसका मुहाना यानी अरब सागर में है, लेकिन उसका उद्गम स्थल कहाँ से निकलती है? आइए देखते हैं ऑप्शन, गंगोत्री, गढ़वाल हिमानी, कैसाल हिमानी या सियाचेन हिमानी। तो प्रश्न नंबर बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सिंधु नदी का जो उद्गम स्थल है वह कैलाश हिमानी है। ठीक है, कैलाश हिमानी यानी थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी दूरी है फ्रेंड्स, इसकी दूरी लगभग पाँच हज़ार मीटर है। कितनी है? पाँच हज़ार मीटर। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है, कौन सी गुफा महाराष्ट्र में नहीं है? कौन सी गुफा महाराष्ट्र में नहीं है? अजंता की गुफा, एलोरा की गुफा, अमरनाथ की गुफा या एलिफेंटा की गुफा। तो प्रश्न नंबर तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड जो हमारा है अमरनाथ की गुफा, यह हमारे महाराष्ट्र में नहीं है। यह कहाँ है? ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स जो अमरनाथ की गुफा है ये हमारी कहाँ पे है? तो फ्रेंड्स ये हमारी जम्मू कश्मीर में। कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है। कौन सी गुफा? अमरनाथ की गुफा। बाकी जो गुफा है अजंता की गुफा, एलोरा की गुफा, एलिफेंटा गुफा, ये सब महाराष्ट्र में है। अमरनाथ की गुफा जो है हमारी जम्मू कश्मीर में है। तो हमारा थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा अमरनाथ की गुफा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चौदह कह रहा है दक्षिण पश्चिम एशिया का प्रतिनिधि तेल उत्पादक देश है। ठीक है, यानी दक्षिण पश्चिम एशिया को जो तेल देता है वह कौन है? ईरान, कुवैत, सऊदी अरब या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड दक्षिण पश्चिम एशिया का जो प्रतिनिधि तेल उत्पादक देश है वह हमारा सऊदी अरब है। ठीक है, यानी थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। प्रश्न नंबर पंद्रह कह रहा है मिस्र की नील नदी विश्व की सबसे, फ्रेंड सभी लोगों को पता है कि मिस्र की जो नील नदी है सबसे क्या है? लंबी नदी है। ठीक है, क्या है? लंबी नदी है। ठीक है, यानी टू ऑप्शन इसको इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मिस्र को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? नील नदी का देन भी कहा जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है समुद्र का स्थल की ओर बढ़ना कौन सा संचरण है? ठीक है, समुद्र का जब समुद्र में पानी क्या होता है आगे बढ़ता है स्थल की तरफ, तो क्या उसे कहा जाता है? धनात्मक निर्माण धनात्मक संचरण या ऋणात्मक संचरण या आकस्मिक संचरण या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स समुद्र का स्थल की ओर बढ़ना वो हमारा कहलाता है निर्माण धनात्मक संचरण, यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा निर्माण धनात्मक संचरण। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है संसार की सबसे गहरी खान जो कि चार किलोमीटर किस देश में है? तो फ्रेंड्स संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, ब्राजील, दक्षिण अमेरिका। तो फ्रेंड्स इसका आंसर अभी फ्रेंड्स मुझे नहीं मिला है अभी तक। तो जो संसार के सबसे आ, अभी हमारे देश में मानी जाती थी कि जो सबसे आ, क्या कहते हैं कि भारत की जो कोलार स्वर्ण खान है ये तीन किलोमीटर है, इसी को हम लोग जानते थे। फ्रेंड्स इसका जो आंसर है मैं आप लोगों को गूगल करके अगर अगर मिल जाएगा तो आप लोगों को बता दूंगा। यदि आप लोगों को पता हो तो कमेंट में इसका आंसर ज़रूर आप लोग दीजिएगा। संसार के सबसे जो गहरी खान है चार किलोमीटर दिया है प्रश्न नंबर सत्रह, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट में भी दे सकते हैं और बाकी मैं इसका गूगल करके आंसर इसका निकालूंगा। वैसे भारत में जो है जो कोलार खान है सोने की खान, यह तीन किलोमीटर इसकी लंबाई है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ तब तक हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, समुद्र तल पर सामान्य वायुमंडलीय दाब कितना होता है? समुद्र तल पर सामान्य वायु दाब जो होता है, सामान्य वायुमंडलीय दाब कितना होता है? तो फ्रेंड्स क्या दिया है, एक हज़ार चौदह दशमलव दो तीन मिली बार या एक हज़ार तेरह दशमलव दो मिली बार या एक हज़ार दस दशमलव दस मिली बार या पंद्रह सौ इक्कीस मिली बार। तो फ्रेंड्स कितना होता है? प्रश्न नंबर 18 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो हो जाएगा इसका राइट आंसर एक हज़ार तेरह दशमलव दो मिली बार। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। समुद्र तल पर सामान्य वायुमंडलीय दाब हमारा जो होता है एक हज़ार तेरह दशमलव दो मिली बार, यानी टू ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर अठारह का। अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है, दो समानांतर भ्रंशों के बीच धंसे हुए भाग को कहते हैं, क्या कहते हैं? कंदरा कहते हैं या यू आकार की घाटी कहते हैं या भी आकार की घाटी कहते हैं या भ्रंश की घाटी कहते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग जानिए कि दो समानांतर भ्रंशों के बीच जब धंसा हुआ कोई भाग होता है तो उसे हम लोग भ्रंश घाटी कहते हैं, अगर उठा हुआ भाग होता है तो उसे हम लोग ब्लॉक पर्वत कहते हैं। तो इसका हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर हो जाएगा भ्रंश घाटी। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर बीस कह रहा है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? आपको गलत युग्म बताना है। भाखड़ा नांगल बांध क्या सतलज पे है, सलाल परियोजना बीच पे है, दामोदर घाटी परियोजना गंगा पे है, हीराकुंड परियोजना महानदी पे है। तो फ्रेंड्स इसका आपको क्या गलत युग्म बताना है प्रश्न नंबर बीस। तो फ्रेंड्स जो इसका गलत आंसर हो जाएगा हमारा ये जो दिया है आपका दामोदर घाटी परियोजना, ये गंगा नदी पे नहीं है, ये आपके किस नदी पे है फ्रेंड्स? तो ये आपके किस पे है? तो फ्रेंड्स ये आपका जो दामोदर घाटी परियोजना है ये दामोदर नदी पे है। कहाँ पे है? दामोदर नदी पे है। ठीक है, झारखंड एवं पश्चिम बंगाल में ये स्थित है। ठीक है, तो यानी हमारा थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा जो दामोदर घाटी परियोजना ये गंगा पे नहीं बल्कि दामोदर नदी पे है। ठीक है, यानी थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर बीस का। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है मुख्य रूप से भारत में यूरेनियम पाया जाता है, कहाँ पर पाया जाता है? मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, राजस्थान में या झारखंड में। प्रश्न नंबर 21, तो मुख्य रूप से जो यूरेनियम पाया जाता है फ्रेंड्स वो हमारा झारखंड में पाया जाता है। तो यानी हमारा फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, झारखंड में जो जादू गोड़ा है वहाँ पे पाया जाता है यूरेनियम। ठीक है, जबकि जो थोरियम होता है यह हमारा कहाँ पे पाया जाता है? केरल में पाया जाता है थोरियम। तो ठीक है फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर इक्कीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा फोर्थ ऑप्शन झारखंड हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है निम्नलिखित तत्वों में से किसका निर्माण मनुष्य द्वारा किया जाता है, प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता? ठीक है, यूरेनियम, प्लूटोनियम, थोरियम या प्लोनियम। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आप लोग बताएं प्रश्न नंबर 22 का गेस कर चुके होंगे क्या आंसर हो, होना चाहिए। प्रश्न थोड़ा सा कठिन है लेकिन बहुत अच्छा प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा प्लूटोनियम। ठीक है, दो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्या है, इसका निर्माण मनुष्य द्वारा किया जाता है, बाकी जो है प्रा, प्राकृतिक द्वारा हमारे बनते हैं कौन? यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम। तो हमारा जो टू ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्लूटोनियम। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
अगला प्रश्न देखिए कह रहा है दो समानांतर भ्रंशों के बीच उठे हुए भाग को क्या कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स वही जो मैंने आप लोगों को बताया था कि जो दो भ्रंश समानांतर भ्रंशों के बीच अगर धंसा हुआ भाग है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, भ्रंश घाटी कहते हैं। और जो उठा हुआ भाग होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, ब्लॉक पर्वत कहते हैं। यानी थर्ड ऑप्शन देखिए इसमें दिया भी है ब्लॉक पर्वत, यानी थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा ब्लॉक पर्वत। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर पच्चीस कह रहा है दक्षिण पश्चिमी मानसून चलती है कहाँ, कब चलती है, मई से सितंबर तक, नवंबर से जनवरी तक या वो अक्टूबर से जनवरी तक। और चौथा दिया है उपरोक्त कभी नहीं। तो फ्रेंड्स जो दक्षिण पश्चिम मानसून होती है ये हमारी कब चलती है, तो ये देखते हैं इसमें ऑप्शन क्या दिया है, तीन मई, सितंबर, नवंबर, जनवरी, अक्टूबर, उपरोक्त। तो फ्रेंड्स इसमें हमारा आ, कोई भी राइट आंसर नहीं होगा, इस हिसाब से हमारा फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, कोई उपरोक्त कोई कभी नहीं। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, जो दक्षिण पश्चिमी मानसून है ये भारत में क्या होती है, पाँच जून को केरल में मानसून विस्फोट के साथ प्रारंभ होता है। ठीक है फ्रेंड, तो उपरोक्त जो कभी नहीं दिया है ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर पच्चीस का। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है जब जहाज अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पश्चिम से पूरब पार करता है तो उसकी तारीख क्या होती है? एक दिन बढ़ जाती है, एक दिन घट जाती है, आधा दिन बढ़ जाती है या आधा दिन घट जाती है। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर 26 का जो राइट आंसर हो जाएगा, जब जहाज कोई अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पार करते हैं तो क्या होता है, एक दिन की बढ़ोतरी हो जाती है। तो यानी हमारा जो ऑप्शन है एक दिन बढ़ जाती है, यानी यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है सूर्य की सतह का तापमान लगभग कितना, लगभग में दिया है 2000 डिग्री सेंटीग्रेड या 3000 सेंटीग्रेड या 4000 सेंटीग्रेड या 5000 सेंटीग्रेड। तो फ्रेंड्स देखिए कभी-कभी आपका ऑप्शन में दिया रहेगा 6000 भी रहता है, तो इसका लगभग 6000 माना जाता है, लेकिन 6000 नहीं है तो नियर अबाउट जो हमारा उसके समीप जो आंसर होता है उसी को हम लोग मानते हैं। तो हमारा ये हो जाएगा 6000 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 5000 डिग्री सेंटीग्रेड। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, ये कूट है, आपके आपको मिलाना है। ठीक है, कौन सा कूट किससे मिलान होगा, तो देखते हैं क्या दिया है। निम्नलिखित को सुमेल कीजिए। क्या दिया है, खेतरी, तांबा, निवेली, लिग्नाइट, जादूगोड़ा, लोहा, कुर्दमुख, पेट्रोलियम। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर जो 28 है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आप लोगों को बता देता हूं, बाकी आप लोग आराम से वीडियो को पोस्ट करके मिलान कर लीजिएगा। जो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन टू राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो खेतड़ी होती है फ्रेंड्स ये हमारी क्या होता है, तांबा से होती है, और जो नवेली होती है फ्रेंड्स ये हमारी लिग्नाइट ही होती है, और जो हमारा जादू गोड़ा होता है ये लोहा से ही संबंधित है, और जो कुद्रमुख है ये पेट्रोलियम, यानी सभी सही है सुमेल। ठीक है, तो सभी सुमेल सही है, तो इस हिसाब से हमारा टू ऑप्शन ही राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
अगला प्रश्न देखिए क्या कर रहा है, सील क्या है। सील क्या है आप लोगों को मैंने नोट्स में प्रोवाइड किया था, ठीक है। तो सील देख लीजिए क्या है, जो लोग पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप बता सकते हैं। कठोर हुए मैग्मा द्वारा निर्मित लंबवत चादर, या कठोर हुए मैग्मा द्वारा निर्मित समांतर चादर, या मुड़ी हुई चादर, या अवनमन चादर अवनमन। तो फ्रेंड जो सील होती है वो हमारी क्या होती है, कठोर हुए मैग्मा द्वारा निर्मित समानांतर क्या समांतर चादर होती है, यानी टू ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर उनतीस का। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर तीस कह रहा है चट्टानों की घुलनशीलता किस क्षेत्र में प्रमुख है। चट्टानों की घुलनशीलता किस क्षेत्र में सबसे अधिक है? बालुका प्रस्तर क्षेत्र में, चूना पत्थर क्षेत्र में, ज्वालामुखी क्षेत्र में, या जलोढ़ मिट्टी निर्मित क्षेत्र में। प्रश्न नंबर तीस, जो तीस का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन टू जो दिया है चूना पत्थर क्षेत्र में, ठीक है। क्या है? चूना पत्थर क्षेत्र, यानी टू ऑप्शन जो है हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर तीस का। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है जोन स्ट्रेटा थ्योरी का प्रतिपादन किस भूगोलवेत्ता द्वारा किया गया। जोन स्ट्रेटा जो थ्योरी है इसके प्रतिपादक कौन है? टेलर हैं, ब्लेचार्ड हैं, या हर्बर्टसन है, या हार्टशार्न है। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर इकतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा जोन स्ट्रेटा थ्योरी का जो प्रतिपादन किए थे वे हमारे टेलर महोदय का है, ठीक है। किसका है? टेलर महोदय का है, ठीक है। ऑप्शन एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स इस थ्योरी को एक और नाम से भी जाना जाता है जिसे कहा जाता है प्रवास कटिबंध सिद्धांत, ठीक है। क्या कहा जाता है? प्रवास कटिबंध सिद्धांत, जोन स्ट्रेटा थ्योरी को, ठीक है। अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है प्रश्न नंबर बत्तीस, किस जनगणना वर्ष में भारत की जनगणना जनसंख्या वृद्धि ऋणात्मक हुई थी यानी घट गई थी? किस वर्ष में? उन्नीस सौ एक ईस्वी में, उन्नीस सौ ग्यारह में, या उन्नीस सौ इक्कीस में, या उन्नीस सौ इक्यावन में? तो फ्रेंड्स देखिए बहुत अच्छा है, बहुत मतलब इसे कह सकते हैं बहुत पुराना जनगणना है। तो देखिए ये जो हमारी जनगणना उन्नीस सौ इक्कीस हुई थी इसमें क्या हुई थी, भारत की जो जनसंख्या हुई थी इसमें ऋणात्मक देखा गया था, यानी इसकी जनसंख्या घटी घट गई थी। और देखिए किसकी अपेक्षा घटी थी, कब हुई थी जनगणना, जो उन्नीस सौ ग्यारह में हुई थी। तो उस समय जो भारत की जनसंख्या थी फ्रेंड्स, तो उस समय जो जनसंख्या थी इसकी जनसंख्या दो दशमलव सॉरी फ्रेंड्स दो सौ बावन दशमलव जीरो नौ मिलियन थी, ठीक है। लेकिन उन्नीस सौ इक्कीस में क्या हो गई, ये जनसंख्या दो सौ इक्यावन दशमलव तीन दो मिलियन हो गई थी। तो इस हिसाब से कह सकते हैं कि जो उन्नीस सौ इक्यावन में जनगणना हुई थी वह ऋणात्मक उसमें देखा गया, ठीक है। यानी थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है दक्षिण गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। सभी लोगों को पता है कि दक्षिण गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है, सत्ताईस दिसंबर को होता है। तो इसको देखते ही आंख मूंद के एकदम मार दीजिए, फोर्थ ऑप्शन सत्ताईस दिसंबर, एकदम करेक्ट सत्ताईस दिसंबर। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
अगला प्रश्न देखिए कह रहा है पेरिस किस नदी के किनारे अवस्थित? बहुत अच्छा है पेरिस, देखिए पेरिस, पेरिस को सुंदरियों का नगर भी कहा जाता है। पेरिस किस नदी के किनारे बसा है? ओटावा, ओटोवा, सीन, राई, टाइन या उपरोक्त किसी के नहीं। तो प्रश्न नंबर चौंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो दिया हमारा सीन, तो ये हमारे पेरिस जो है सीन नदी के किनारे बसा है, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है? सुंदरियों का नगर भी कहा जाता है, फैशन नगरी भी कहा जाता है। और ये क्या है? फ्रांस की राजधानी है। कौन? पेरिस। तो ये हमारे सीन नदी के किनारे बसा है, यानी टू ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर पैंतीस। देखिए प्रश्न नंबर पैंतीस क्या कह रहा है, भारत के किस बंदरगाह द्वारा सबसे अधिक मात्रा में लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है? ठीक है, भारत का कौन सा बंदरगाह है जहां से सबसे अधिक लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है? मद्रास और विशाखापत्तनम, या कलकत्ता और बम्बई, या बम्बई और मुर्मू गांव, या विशाखापत्तनम और मुर्मू गांव। तो प्रश्न नंबर जो पैंतीस है फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विशाखापत्तनम और मुर्मू गांव, ठीक है। यहाँ से क्या होता है, भारत का सबसे अधिक मात्रा में लौह अयस्क का होता है निर्यात किया जाता है, ठीक है। यानी फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा विशाखापत्तनम और मुर्मू गांव। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर छत्तीस कह रहा है, भारत के प्राकृतिक वनस्पति के संबंध में कौन सा कथन सही है? कौन सा अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में सघन उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं? दूसरा दिया औसत वर्षा वाले क्षेत्रों में मानसूनी वन पाए जाते हैं। तीसरा है आपका निम्न वर्षा वाले क्षेत्रों में शीतोष्ण घास के मैदान पाए जाते हैं। और चौथा दिया है उपरोक्त सभी। प्रश्न नंबर छत्तीस का, तो जो प्रश्न नंबर छत्तीस है तो ये हमारा जो तीनों है फ्रेंड्स, ये तीनों हमारे तो राइट हो जाएंगे, तीनों सही हैं। तो इस हिसाब से जब तीनों सही हैं तो जो हमारा चौथा ऑप्शन दिया है उपरोक्त सभी, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। अगले प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए कह रहा है प्रश्न नंबर सैंतीस, निम्नलिखित देश दिया है और राजधानी उनकी दिया है, आपको मिलान करना है। आपके पास चार देश हैं और उनकी राजधानी दिया है, आपको मिलान करना है। देखते हैं कि कौन सा राजधानी किससे मैच करता है और कौन सा गलत है। तो गलत ऑप्शन पूछा भी है, तो देखते हैं क्या दिया। पहले चेकोस्लोवाकिया प्राग दिया है इसकी राजधानी, डेनमार्क कोपेनहेग, इथिलो इथियोपिया सुवा दिया है, कोरिया पियोन यांग दिया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर सैंतीस का, हमारा जो इथियो इथियोपिया है इसकी जो राजधानी है फ्रेंड्स, इसकी राजधानी जो है क्या आदिस अबाबा है, क्या है आदिस अबाबा है। जबकि जो युवा है ये फिजी की राजधानी है, ठीक है। जो ये आपकी युवा है सुवा है फ्रेंड्स, इसकी जो राजधानी है फिजी है, और इथियोपिया की जो राजधानी है फ्रेंड्स अदिस अबाबा है, ठीक है। क्या है अदिस अबाबा, यानी ये हमारा गलत है मिलान, इसलिए हमारा थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अड़तीस। प्रश्न नंबर अड़तीस का संसार की छत कहा जाता है, यानी संसार की छत सभी लोगों को पता है, बहुत इजी बहुत जनरल ये प्रश्न है।
तो देखते हैं क्या दिया है, हिमालय पर्वत को, रॉकी पर्वत को, मैक्सिको पठार को या पामीर को पठार को। तो सभी लोगों को पता है कि पामीर के पठार को क्या कहा जाता है, संसार का छत कहा जाता है, यानी फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर अड़तीस का। फ्रेंड्स इसका जो ऊंचाई है लगभग पैंतालीस सौ मीटर है। कितना? पैंतालीस सौ मीटर इसकी ऊंचाई लगभग है, ठीक है, पामीर पामीर का जो पठार है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर उनतालीस कह रहा है कैस्पियन सागर या झील अवस्थित है। कैस्पियन सागर या झील अवस्थित है कहाँ? पूर्णतः यूरोप महाद्वीप में या पूर्णतः एशिया महाद्वीप में या कुछ अफ्रीका और कुछ एशिया में या कुछ यूरोप और कुछ यूरोप, ठीक है। तो फ्रेंड्स प्रश्न नंबर जो उनतालीस का है आपका जो राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स थोड़ा सा मैं जल्दी जल्दी अब करूंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है। देखते हैं प्रश्न नंबर चालीस क्या कह रहा है, दक्षिण गोलार्ध का ग्रीष्म अयनांत कब होता है? कब होता है? इक्कीस मार्च को, इक्कीस जून को, तेईस सितंबर को या बाईस सितंबर को। प्रश्न नंबर चालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा? देखिए फ्रेंड्स प्रश्न नंबर चालीस जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा बाईस दिसंबर, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर इकतालीस देखिए क्या कह रहा है, बहुत अच्छा प्रश्न, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है, ये भी आपको मिलान करना, बहुत अच्छा। ये भी लगभग मैंने आप लोगों को इसका जो है पीडीएफ मैंने प्रोवाइड कर दिया है। बहुत अच्छा प्रश्न देखिए उससे आ गया। तो देखिए क्या है, आइसोहाइट दिया है वर्षा से संबंधित है, आइसोबार्स दिया है दबाव से संबंधित है, आइसोथ आइसोथर्मस दिया है तापमान से और आइसोहेल्स दिया है आर्द्रता से। तो फ्रेंड्स आपको गलत बताना है, गलत जोड़ा कौन सा होगा। तो फ्रेंड्स जो हमारा आइसोहेल्स है यह क्या होता है, यह लाइन है जो सामान्य सूर्य के प्रकाश वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा है। तो इसलिए हमारी ये जो ऑप्शन दिया है आइसोहेल्स आर्द्रता से, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, यानी फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर ही हो जाएगा हमारा प्रश्न नंबर इकतालीस का। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर बयालीस देखिए कह रहा है पौधों की उपज के लिए कौन सी मृदा सबसे अच्छी होती है। बहुत अच्छा प्रश्न, कृषि से संबंधित पौधों की उपज के लिए सबसे अच्छी मृदा कौन मानी जाती है। तो सभी लोगों को पता है कि पौधों की उपज के लिए जो दोमट मिट्टी होती है यह सबसे अधिक अच्छी मानी जाती है, यानी थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोमट मृदा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, ये आखिरी प्रश्न है फ्रेंड्स इस वीडियो का। इसमें से मैंने एक प्रश्न को स्किप कर दिया है, वो अभी लास्ट में आप लोगों को मैं उसे पढ़ के बताऊंगा, जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट करके देना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखते हैं प्रश्न नंबर तिरालीस क्या कह रहा है, दोमट मिट्टी उसे कहते हैं जिसमें क्या होते हैं, मृत्तिका का अनुपात अधिक तथा बालू के कण कम होते हैं, बालू के क, बालू के कणों अनुपात अधिक और मृत्तिका की मात्रा कम होती है। तीसरा दिया मृत्तिका बालू और गाद का अनुपात बराबर होता है। चौथा दिया है उपरोक्त सभी। तो प्रश्न नंबर जो तिरालीस है इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन थर्ड, ठीक है। दोमट मिट्टी उसे कहते हैं जिसमें क्या होता है, मृत्तिका बालू और गाद का अनुपात क्या होता है फ्रेंड्स, बराबर होता है। तो ये हमारा थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसका प्रश्न नंबर तिरालीस का, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसमें हम लोग हम लोगों ने देखा प्रश्न नंबर एक से तिरालीस तक जो कि प्रीवियस ईयर का पेपर था, भूगोल का, जिसमें दो हज़ार एक में आया हुआ प्रश्न ये थे सभी। तो फ्रेंड्स इसमें से मैंने एक प्रश्न को स्किप करके लास्ट में रखा है, जिस आप लोगों के लिए इसका आंसर बहुत आसान है। अब मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसका आंसर ज़रूर कमेंट करके देंगे। तो आइए देखते हैं आप लोगों के लिए जो इस वीडियो का प्रश्न क्या है। तो फ्रेंड्स आप लोगों के लिए मैंने 24 नंबर का जो प्रश्न था उसे स्किप कर दिया था। बहुत आसान सा है प्रश्न, आप लोगों को और ज़रूर से इसका आंसर कमेंट करना चाहिए। तो देखते हैं कौन-कौन आंसर इसका कमेंट करता है। स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। प्रश्न नंबर 24 था हमारा, क्या खरीफ फसल की अवधि है। ठीक है, खरीफ फसल की अवधि कब से कब मानी जाती है? जून सितंबर, अप्रैल जून, अक्टूबर दिसंबर या जनवरी अप्रैल। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इसका आंसर आप लोग जरूर से कमेंट करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी आप लोगों को? फ्रेंड्स यदि आप लोगों को अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा, बाकी अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए वीडियो। अगले वीडियो के लिए तब तक वेट करते हैं। थैंक यू, धन्यवाद। फ्रेंड्स यदि आप लोग अभी तक हमारे Telegram चैनल को नहीं सब्सक्राइब ज्वाइन किए तो आप जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको फ्री में इसका पीडीएफ मिल जाएगा और नोट्स भी। ठीक है, तब तक अगले वीडियो के लिए वेट करते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।